रैंक को अफेक्ट करने वाला है या आपके कॉलेज मिलने के चांसेस को अफेक्ट करने वाला है। So just let us have a look. So बच्चों अपन बात करने वाले हैं NEET 2021 में किस तरीके से गवर्नमेंट MBBS कॉलेज सीट्स हैं। तो स्टेट वाइज मैंने कुछ ऐसे स्टेट्स की लिस्ट एक प्रिपेयर करी है जिसमें 500 अबव सीट्स हैं। गवर्नमेंट MBBS की 500 से ज्यादा जिसमें सीटें हैं उन्हीं स्टेट्स को मैंने इंक्लूड किया है। बहुत से स्टेट्स ऐसे हैं जिनमें बिलो 500 है, कईयों में 100, 150 ऐसे भी हैं, तो उनको मैंने सेलेक्ट नहीं किया है। तो बच्चों ये कुछ मैंने लिस्ट प्रिपेयर करी है, इसमें अगर मैं बात करूं तो इस फर्स्ट वाली स्लाइड में आप देख रहे हो कि मैक्सिमम जो कॉलेजेस हैं गवर्नमेंट MBBS सीट्स हैं वो आपकी मिल रही है गुजरात में। मैक्सिमम आपको मिल रही है कहां पर? गुजरात में मिल रही है बच्चों। यहाँ पर गुजरात की अपन बात करें तो गुजरात में है 3650 सीटें। गुजरात में बच्चों 3650 सीटें हैं ये गवर्नमेंट MBBS की। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो देखिए नेक्स्ट आता है यहाँ पर कर्नाटका। तो कर्नाटका में है 2900 सीटें हैं बच्चों यहाँ पर गवर्नमेंट MBBS के लिए। थर्ड नंबर पे इस लिस्ट में जो है बच्चों वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में है 2410 सीटें, 2410 सीटें आ रही है बच्चों इसमें। इसके बाद देखिए और स्टेट्स हैं, अगर मैं अबव थाउजेंड की बात करता हूं तो नेक्स्ट स्टेट यहां पर आता है बिहार। बिहार में है बच्चों 1240 सीट्स। जैसा कि आप और यहां पर देख रहे हो कि आसाम हो गया आपका, दिल्ली में 1065 है, 1065 सीटें हैं बच्चों दिल्ली में। इसके अलावा सभी में 700, 600, 700, 600, 800 के आसपास सीटें हैं। अगर मैं दिल्ली की बात करूं तो दिल्ली में 1065, अगर बच्चों मैं हरियाणा की बात करूं तो 710 सीटें यहाँ पर है। हिमाचल प्रदेश में बच्चों 720 सीटें हैं। जम्मू एंड कश्मीर की बात करें तो 885 सीटें हैं यहाँ पर। झारखंड की बात करें तो 580 सीटें यहाँ पर है और छत्तीसगढ़ की बात करें तो 770 सीटें हैं यहाँ पर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं और रिमेनिंग स्टेट्स की। जनरली मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं बच्चों राजस्थान की, तो राजस्थान में 2700 सीटें हैं बच्चों जो गवर्नमेंट कॉलेजेस में है MBBS के लिए। 2700 सीटें यहाँ पर है राजस्थान में। अगर मैं यहाँ पर और मैक्सिमम सीटों की बात करता हूं तो बच्चों मैक्सिमम ऑल इंडिया सबसे ज्यादा जो MBBS की सीटें हैं, गवर्नमेंट MBBS की सीटें, वो है आपकी महाराष्ट्र स्टेट में। महाराष्ट्र में 4330 सीटें आपकी गवर्नमेंट MBBS के लिए मिलती है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो फिर इस लिस्ट में सेकंड नंबर पे आता है बच्चों तमिलनाडु, जिसमें 3600 गवर्नमेंट MBBS सीटें हैं। फिर नेक्स्ट अपन बात करते हैं बच्चों 3000 सीटें हैं वेस्ट बंगाल में, 2878 सीटें हैं आपके उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट जो इस लिस्ट में है बच्चों वो है MP and UP. MP Madhya Pradesh में है 1970, अराउंड 2000 सीटें हैं यहाँ पर गवर्नमेंट MBBS के लिए। और अगर मैं बात करता हूं तो तेलंगाना, तेलंगाना में 1740, यहाँ पर इसी लिस्ट में यूपी में हमने बात करी अट्ठाईस सीटें हैं बच्चों। ओडिशा की बात करें तो 1250 सीटें हैं यहाँ पर। सबसे कम सीटें बच्चों इस लिस्ट में है वो है पंजाब स्टेट में 600 सीट्स हैं गवर्नमेंट एमबीबीएस के लिए। और केरला की अगर बात की जाए तो केरला में 1455 सीटें होती है। तो ये बच्चों एक ब्रीफ यहाँ पर मैंने एक लिस्ट तैयार करी है डिफरेंट स्टेट्स की। मैंने उन्हीं स्टेट्स को बच्चों यहाँ पर पिक किया है जिनमें सीटें हैं मोर देन 500। इनके अलावा और भी स्टेट्स रह गए, अंडमान निकोबार वगैरह, ऐसे कई सारे स्टेट्स रह गए छोटे मोटे जिनमें 100, 150, 400, 300 इस तरीके से गवर्नमेंट सीट्स थी। तो यहाँ पर अगर मैं टोटल गवर्नमेंट MBBS seats की बात करता हूं तो बच्चों टोटल जो टोटल सीट्स हैं ये आती हैं 41,355। मतलब अगर एक लमसम में हम आइडिया तैयार करें तो ऑलमोस्ट 42,000 सीट्स है बच्चों यहाँ पर जो गवर्नमेंट एमबीबीएस के लिए यहाँ पर है, गवर्नमेंट कॉलेजेस में एमबीबीएस के लिए 42,000 सीट्स। ओवरऑल अगर सीट्स की अपन बात करें तो अभी मैंने कंप्लीट एक लिस्ट प्रिपेयर करी है जिसमें आयुष एम आयुर्वेद के लिए, वेटरनरी के लिए, बीडीएस के लिए किस तरीके से NEET 2021 में आपको गवर्नमेंट सीट्स मिलने वाली हैं। तो बच्चों ये रही आपकी वो लिस्ट। अगर मैं बात करता हूं टोटल MBBS seats की including private colleges, including private colleges बच्चों टोटल सीट्स है ये है 83,075, 83,000 सीट्स के अराउंड है टोटल, जिसमें अभी अपन ने बात करी around 42,000 seats government and around 41,000 seats private. So इस तरीके से बच्चों यहाँ पर कैटेगराइजेशन है 41,000। अच्छा, इस 41,000 की और बात करें तो बच्चों यहाँ पर जिपमर एंड एम्स को भी अब की बार इंक्लूड किया है, बात करेंगे अभी। टोटल बीडीएस सीट्स डेंटल के लिए बच्चों टोटल सीट्स जो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेजेस और प्लस प्राइवेट कॉलेजेस में ऑल इंडिया में जो है वो है 26,949। मींस हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट ये 27,000, ऑलमोस्ट 27,000 सीट्स है यहाँ पर। किसके लिए? डेंटल के लिए। फिर अपन बात करें आयुष सीट्स, आयुष सीट्स का मतलब हो गया बच्चों ये हो गई आपकी आयुर्वेद में। आयुर्वेद में जो सीटें हैं यहाँ पर फिक्स्ड वो है 52,720। ये बच्चों फिर से मैं बात कर रहा हूं ऑल इंडिया सीटों की मैं बात कर रहा हूं, ये NEET 2021 में टोटल सीट्स की मैं बात कर रहा हूं जिसमें गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों की बात हो रही है। यहाँ पर टोटल सीट्स की बात हो रही है government plus private. So 52,720 seats है बच्चों यहाँ पर जो है आपकी टोटल सीटें किसके लिए? आयुर्वेद के लिए। अगर हम वेटरनरी की बात करते हैं जिसमें हम बात करते हैं बीवीएससी, बीवीएससी की बच्चों अपन बात करें बैचलर इन वेटरनरी साइंस, तो टोटल बीवीएससी की जो सीट्स है वो है 525।
525 सीट्स हैं ऑल इंडिया जो नीट के थ्रू फिल होती हैं आपकी। अगर एम्स की बात करते हैं बच्चों तो एम्स में almost 1889, so almost you can say कि 1900 seats are there for MBBS in AIIMS. And JIPMER की बात करें बच्चों तो जिपमर में 249, तो ये 2019 से एम्स एंड जिपमर दोनों को ही इंक्लूड कर लिया गया है नीट में, तो इनकी जो सीट्स हैं वो भी फिल होंगी आपकी नीट 2021 की काउंसलिंग से। तो ये एक लमसम आइडिया हमने यहाँ पर लिया है जो ऑल इंडिया नीट 2021 में आपको कॉलेजेस के लिए यूज होने वाला है। चलिए बच्चों, RESERVATION की बात करी जाए अगर, मेनली जो कंसर्न था लोगों का वो था आपकी बार RESERVATION को लेके। ओबीसी एंड जनरल में बात करें तो जनरल में बच्चों इस बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने पहली बार ये किया है कि 27 परसेंटेज, 27% तो RESERVATION होगा ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। ये बच्चों जो 27% है, ये 27% 15% ऑल इंडिया कोटा में है, ये है ऑल इंडिया कोटा में। अगर मैं इसमें ओबीसी स्टूडेंट्स की बात करता हूं तो OBC students almost 1500 OBC students इसमें बेनिफिट होने वाले हैं 15% ऑल इंडिया कोटा में। इसी के साथ 10% है ईडब्ल्यूएस। तो बच्चों जो जनरल में जनरल ईडब्ल्यूएस है, जनरल कैटेगरी में जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है, इकोनॉमिकली वीक सेक्शन है, उसमें 10% अब की बार रिजर्व किया गया है इन्होंने। तो इनके लिए criteria है, इनके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस हैं कि क्या आपकी इनकम इसमें होनी चाहिए। Please go through that. 15% seats हैं बच्चों ये एससी के लिए और 7.5% सीट्स हैं ये एसटी के लिए। इस तरीके से अब की बार क्लासिफिकेशन कर दिया गया है। तो अगर मैं लमसम में यहां पर बात करूं तो अराउंड 40% जो सीट्स हैं वो फिर हाथ में आती है बच्चों किसके, जनरल कैंडिडेट्स के। 40% सीट्स रहेंगी यहां पर जनरल कैंडिडेट्स के लिए। तो यहां पर पैनिक लेने वाली कोई चीज नहीं है। अगर मैं बात करता हूं किसी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट को लगता है कि नहीं सर हमें इस बार लॉस हुआ है, तो देखिए बच्चों 27 प्लस 10 ये अब की बार न्यू एडिशन हुआ है, मतलब 37%, और ये 37% ऐड होता है इसी में, तो ये आपकी लमसम में जा रही थी ये 77%। तो इस 77% में ये भी तो देखिए कि सारे तो ओबीसी के स्टूडेंट्स आ गए इसमें इंक्लूडेड जो जनरल कैटेगरी में थे, तो वहां पर इनका आपकी बार एक्सक्लूजन हो गया, इनको सेपरेट कर दिया गया। तो यहाँ पर जनरल में भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ने वाला है नहीं, बहुत ज्यादा फर्क यहाँ पर आपका जो 15% ऑल इंडिया कोटा है उसमें बच्चों काउंसलिंग में बहुत ज्यादा फर्क पड़ने वाला है नहीं। So no need to panic. ये सिंपल सा पैटर्न आपका है। ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स को अब की बार ये जो बेनिफिट मिला है, सो ये ज्यादा आपका कहें तो मेजर यहां पर कोई बेनिफिट नहीं है, ये एक माइनर सा बेनिफिट है। एक तो 77% में उनका कंपटीशन था, अब उनको 27% और 10% में डाल दिया गया है। सो ये उनके लिए प्लस पॉइंट भी है और नेगेटिव पॉइंट भी है यहाँ पर।
अगर बच्चों अपन लमसम में यहाँ पर बात करते हैं कि भाई क्या किस तरीके से ये बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स को, तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि अराउंड 1500 जो ओबीसी स्टूडेंट्स है, 1500 ओबीसी स्टूडेंट्स को यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है एमबीबीएस में। एमबीबीएस की सीट्स के लिए, यूजी के लिए आपको अराउंड 1500 स्टूडेंट्स को यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी में बेनिफिट मिलने वाला है। और अगर हम बात करें पीजी में, तो पीजी में बच्चों अराउंड 2500 स्टूडेंट्स को बेनिफिट मिलने वाला है यहाँ पर। इसी के साथ अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो एमबीबीएस के बच्चे हैं, उन एमबीबीएस के बच्चों को 550 बच्चे अराउंड यहां पर बेनिफिटेड होंगे। किससे? नए वाली RESERVATION पॉलिसी से। और साथ ही 1000 के अराउंड जो स्टूडेंट्स है वो बेनिफिटेड होंगे यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन में। सो, इस तरीके से एक लमसम में हम बात करें तो अराउंड 5550 स्टूडेंट्स यहाँ पर बेनिफिट होने वाले हैं जनरल एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। तो बच्चों ये था, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था कि किस तरीके से कई सारे स्टूडेंट्स पैनिक ले रहे थे कि सर क्या होने वाला है, किस तरीके से होगा, हमें तो पता ही नहीं क्या RESERVATION पॉलिसी है। तो ये तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था कि किस तरीके से आपकी RESERVATION पॉलिसी रहने वाली है। इसके बाद अगर मैं स्टेट्स की बात करता हूं तो नॉर्मली जैसे मैं राजस्थान स्टेट से हूं तो राजस्थान स्टेट की बात करता हूं बच्चों। यहाँ पर राजस्थान में जो रिमेनिंग 85% है, जो रिमेनिंग 85% है, इस रिमेनिंग 85% में फिर से जो ओबीसी स्टूडेंट्स है इनको पहले से 27% RESERVATION मिल रहा है। तो 85% है ये हर एक स्टेट का, हर एक स्टेट का यहां पर स्टेट वाइज RESERVATION पॉलिसी रहेगी बच्चों। स्टेट वाइज RESERVATION पॉलिसी यहां पर रहने वाली है। किसी स्टेट में RESERVATION है, किसी में नहीं है, किसी में ज्यादा है, किसी में कम है, ये डिपेंड करता है उस स्टेट की RESERVATION पॉलिसी पे। अगर मैं राजस्थान की बात करता हूं तो जो 85% की सीट्स हैं जो स्टेट कोटा से फिल होंगी बच्चों, इन स्टेट कोटा की सीटों में ओबीसी कैंडिडेट्स को 27% RESERVATION पहले से मिलता है, तो इसमें कोई चेंजेस होने वाले नहीं है। स्टेट कोटा में कोई भी वेरिएशन होने वाला नहीं है। जितनी सीटें आपकी फिक्स्ड स्टेट कोटा में, उनमें जो पहले से आपको RESERVATION मिलते आ रहा वही है। तो अगर स्टेट कोटा में अगर अपन बात करें कट ऑफ वेरिएशन की, so it will not affect your seat allotment. So यहां पर ये सीट अलॉटमेंट को ज्यादा कोई इफेक्ट करने वाला है नहीं। सो बच्चों ये था एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन जो मैंने यहाँ पर दिया है, जो आपके साथ में शेयर किया है। आई होप कि ये आपको बेनिफिट देगा। किस तरीके से आपको, आ, कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको ये अभी तक पता ही नहीं था कि कितनी गवर्नमेंट, आ, सीट्स हैं एमबीबीएस के लिए ऑल इंडिया, कितनी राजस्थान में है। राजस्थान के स्टूडेंट्स काफी ज्यादा वरीड थे इस बार इसको लेके। तो बच्चों सीटें इंक्रीज हुई हैं, प्लस साथ में आपको ऑल इंडिया ये जो आपका RESERVATION पॉलिसी है इसका भी बेनिफिट मिलने वाला है। सो बी पेशेंट, आप अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर कीजिए, कोई पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आपका रिजल्ट आता है और काउंसलिंग के लिए आपको बोला जाता है, so be well prepared before that counseling session with your all required documents. So thank you बच्चों, thank you for watching this helpful information.
I hope कि आपको हेल्प करेगा, आपको बेनिफिट इससे मिलने वाला है, आपको अपनी एक यहाँ से कैटेगरी का आपको आइडिया मिल गया होगा, बेसिक आइडिया जो मैंने यहाँ पर दिया है। जल्द ही जैसे आपका रिजल्ट आउट होता है तो बच्चों काउंसलिंग सेशन पे भी मैं आपको एक वीडियो बना के देने वाला हूं, जो भी I hope कि आपको हेल्पफुल रहेगा। सो थैंक यू बच्चों, थैंक यू। जो आज नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए सो that कि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज आप मिस ना करो।